नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्तों पस्ते तो दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर जानकारियों को ले करके जी हाँ दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कलोंजी के फायदे और कलोंजी से उपचार दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि कलोंजी मौत को छोड़ कर हर मर्ज की दवा है तो आज हम आपको बता रहे हैं कि कलोंजी के क्या क्या फायदे हैं और कलोंजी से उपचार कैसे किया जा सकता है या कलोंजी का सेवन किस तरह से करना है और कलोंजी किन के न रोगों में कैसे कैसे आपको फायदा पहुंचाती है तो health tips आप सुनते हैं हमारा इसके लिए सुक्रे आप सभी का दोस्तों आएए देखते हैं विभिन रोगों में कलोंजी से उपचार कैसे करें कलोंजी का उपयोग भारतेवे अंजनों और मसालों तथा अनेक प्रकार के रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है सबसे ज़्यादा कलोंजी का उपयोग यूनानी दवाओं को बनाने में किया जाता है अंगिनत रोगों को ठीक करने वाला कलोंजी का पौधा सौफ के पौधे से थोड़ा छोटा होता है और इसमें हलके नीले और पीले फूल आते हैं दोस्तों इनका बीज जिसको हम कलोंजी बोलते हैं वो काले रंगे होते हैं कलोंजी लगभग हर घर में मौजूद रहने वाली चीज है ये जीवन से भर पूर गुणों वाली एक असरदार दवा है लेकिन बहुत कम लोग हैं इसके गुणों से वाकिफ होते हैं दोस्तों कलोंजी बहुत से रोगों में और बहुत तेजी से फायदा करती है आज उन में से हम यहां आपको कुछ रोगों का उपचार कलोंजी के द्वारा बता रहे हैं कलोंजी का सेवन सबसे पहले हम बता रहे हैं आप सभी को दोस्तों कि कलोंजी का सेवन कैसे करें कलोंजी के बीजों का सेवन आप सीधे ही कर सकते हैं इसके अलावा आप इसमें एक छोटा चमच कलोंजी के बीजों को शहद के साथ मिला कर भी सेवन कर सकते हैं कलोंजी को आप पानी में उबाल कर फिर छान लें और इस पानी को पीएं ऐसे भी आप कलोंजी को ले सकते हैं एक तरीका यह भी है कि आप कोलोंजी को दूध में उबालें और जब दूध ठंधा हो जाए तब इसको चान कर पिएं कोलोंजी को आप मिकसर में अच्छी तरह से ग्राइन कर लें और पानी या दूध के साथ इसका चूण सेवन कर सकते हैं एक मोडर्न तरीका यह भी है कि आप कलोंजी को ब्रेड पनीर तथा किसी अन्य खाद्य पदार्द पर छेड़क कर भी खा सकते हैं दोस्तों कलोंजी के फायदे इन तमाम रोगों में कलोंजी का सेवन कैसे करें जिहां दोस्तों कलोंजी के फैदे में आगे हम देखते हैं कि आपको कोन सी बेमारी है, तो कैसे यूज करना है कलोंजी को नमबर वन, दोस्तों आप जली हुई कलोंजी को हेयरोयल में मिला कर रोजाना नियमी प्रूप से سिर पर मालिश करें इससे गंजापन दूर होता है और अगर आपके बाल जढ़ रहे हैं तो नए बाल उगाते हैं और बाल जढ़ने बंद हो जाते हैं नमबर टू कलोंजी को पीस कर सिरके में मिला के रात को सूने से पहले अपने चेहरे पर लगाएं और सुबह ठंड़े पानी से चेहरे को दोलें ऐसा करने से आपके चेहरे के मुहां से साथ दिनों में ही ठीक हो जाते हैं दोस्तों नमबर थर्ड कान की सूजन में या बहरापन में कलोंजी के तेल को अच्छे से कद कदा लें और ठंड़ा होने के बाद कान में डालने से कान की सूजन दूर हो जाती है और साथ ही इसमें कम सुनाई देना और बहरापन जैसे रोगों में भी वायदा होता है दोस्तों नमबर फोर, दस ग्राम कलोंजी के बीज लें और इन्हें आप तीन छोटे चमच शहद के साथ मिला लें या आप रोजाना रात को सोते समय थोड़े दिन तक नियमित रूप से इस्तेमाल कर सकते हैं इससे आपके पेट के कीड़े नश्ट हो जाएंगे नमबर फाइब, प्रसव पीड़ा में कलोंजी का काढ़ा बना कर सेवन करने से प्रसव की पीड़ा में आराम मिलता है दोस्तों नमबर सिक्स, पुराने जुकाम और नजले को ठीक करने के लिए आप आधा का पानी में आधा चमच कलोंजी का तेल एवं एक चवथाई चमच जैतून का तेल मिला कर इतना उबाल लें कि पानी खतम हो जाए और केवल तेल ही रह जाए फिर इसके बाद आप इसे चान कर दो बुंद नाक में डालें ऐसा करने से आपका पुराने से पुराना जुकाम भी गायब हो जाता है दोस्तों नमबर सेवन दाद खाज और खुजली में कलोंजी के चून को नारियल के तेल में मिला कर प्रभावी त्वाचा पर जिहां दोस्तों प्रभावी त्वाचा पर मालिश करने से चर्म रोगों में आरा मिलता है और कलोंजी इसे जड़ से खत्म कर देती है जिहां दोस्तों नमबर एट आँखों में लाली हो या फिर मोतिया बेंद या आपके आँखों में पानी आता हो इसके अलावा आँखों के रोशनी कम हो या कोई साभी आँखों के रोग में आप एक कप गाजर का रस लीजिए और लगभग आधा चमच कलोंजी का तेल नमबर नाइन एक कप गर्म पानी लें उसमें आधा चमच कलोंजी का तेल डाल कर रात को सोते समय पीने से स्नायूविक विकार वह मानसिक टेंशन दूर होती है दोस्तों नमबर टेन कलोंजी के बीजों को सेक लिए और इनको कपड़े में लपेट कर सूने से सर्दी में रहत मिलती है दोस्तों या फिर कलोंजी का तेल और जैतून का तेल दोनों को बराबर मातरा में मिलाकर दोदोबूंद नाक में टपकाने से आपकी सर्दी ठीक हो जाती है द क्लोंजी के तेल से मालिष करने से लखवा ठीक हो जाता है दोस्तों पीसी हुई क्लोंजी आधा चमच और इसमें एक चमच शहद मिलाकर चाटने से आपका मलेरिया बुखार ठीक हो जाता है दोस्तों कुछ लोगों का सोते समय रात को निंद में विर्य अपने आप निकल जाता है तो ऐसे लोगों को सेव के रस में आधा चमच कलोंजी का तेल मिला कर दिन में दो बार सेवन करना चाहिए उनको स्वपन दोश की समस्या नहीं रह जाएगी दोस्तों एक कप पानी में 50 ग्राम के लगभग हरा ताजा पुदीना उबालने अब इस पानी में आधा चमच कलोंजी का तेल मिला कर सुबह खाली पेट एम रात को सोते समय सेवन करें इससे 21 दिनों में खून की कमी दूर होती है रोगी को खाने में खटी वस्तों का उप्योग नहीं करना चाहिए इस दर्मियान दोस्तों यदि आपको बहुत ज़्यादा और बार बार चीके आती हैं तो आप कलोंजी के बीजों को पीश कर उनका काढ़ा बना ले और दिन में 15-20 बार रह रह कर इसको सुंगें आपको फायदा होगा दोस्तों कलोंजी की भस्म को बवासीर के मस्सों पर नियमित रूप से लगाने से बवासीर की बिमारी ठीक हो जाती है दोस्तों किसी को चोट लग जाए या मोच आ जाने के करण शरीर के उस भाग में सुजन आ गई हो तो उसे दूर करने के लिए आप कलोंजी को पानी में पीस कर सुजन वाली जगह पर लगाएं इससे सुजन दूर हो जाएगी और दर्द में भी आराम मिलेगा कलोंजी के बीजों को पीस कर हाथ पैरों पर लेप करने से आपके हाथ पैरों की सुजन दूर होती है पथरी के रोगों में 250 ग्राम कलोंजी के बीजों को पीस कर 125 ग्राम शहद के साथ मिला लें और फिर इसमें आप आधा कप पानी और आधा चमच कलोंजी का तेल मिला लें इसको आप रोजाना दो बार खाली पेट इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तों अगर आप ऐसा 21 दिन तक करते रहते हैं तो आपकी पथरी पेशाब के रास्ते गल कर बाहर निकल जाएगी यदि किसी प्रसूता के अस्तनों में दूध नहीं उतरता या बहुत कम मातरा में दूध निकलता हो तो कलोंजी के लगभग एक ग्राम के मातरा उसको प्रती दिन सुबह शाम दे सकते हैं इससे प्रसूता इस्तिरी के स्तनों में दूध भनता है दोस्तों किसी को बार बार या बहुत ज़्यादा हिचकिया आती हों तो एक ग्राम पीसी हुई कलोंजी शेहद के साथ मिला कर चाटने से हिचकी आनी बंद हो जाती है इसके अलावा अगर आप कलोंजी के आधा से एक ग्राम मातरा मठे के साथ रोजाना लेते हैं आप अगर तीन बार या चार बार दिन में तो हिचकी आना बंद हो जाती है एक और उपाय है इसका कलोंजी का चून 5 ग्राम मखन के साथ रोज खाएं चार से छे दिन में हिचकी आने का रोग दूर हो जाएगा दोस्तों तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि एक कलोंजी हमारे लिए कितना लाभकारी सावित होती है तो इसी प्रकार से अगली बार हम कुछ और नई और श्रधियों को लेकर कि आप सभी के लिए आएंगे दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार